Hello everyone, welcome to my YouTube channel Navshiskitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं aloo ki bhujia. कुछ लोग इसे aloo ki bhujia कहते हैं, कुछ लोग इसे aloo ki katli कहते हैं। आलू को छीलकर और इस तरीके से इसे पतला पतला हमें लंबा लंबा काट लेना है। ये देखिए, इसे ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं करना है। ये इसी तरीके से अच्छे लगते हैं, जैसे फ्रेंच फ्राइज़ काटते हैं उसी तरीके से हमें इसे कट कर लेना है। और बस एक साइड हमने ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। इसके लिए हमें हींग, जीरा और कुछ बेसिक से मसाले चाहिए। नमक, सूखा धनिया पीसा हुआ, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी, बस इतने ही मसाले चाहिए। और ये बहुत ही सिंपल होता है सब्ज़ी और बहुत जल्दी बन जाती है। बस जैसे ही ऑयल गर्म हुआ, इसमें हींग, जीरा और सारे मसालों को डालकर अच्छे से हिला लीजिए और उसके बाद में आलू को वॉश करके और फिर इसके अंदर डाल दीजिए। और ये बहुत जल्दी मिनटों में बन जाती है। दाल चावल के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है और आप चाहें तो इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आएगी। ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद इसे ढक दीजिए। और इसे ढकेंगे तो ढकने से ये जल्दी पकती है, आलू जल्दी गल जाते हैं। बीच-बीच में आप इसे खोलकर चेक कर सकते हैं कि आलू गले की नहीं, और इसे हिलाते रहेंगे हम तो ये नीचे भी नहीं लगेगी और ये बहुत ही फटाफट बनकर रेडी हो जाती है। ये देखिए, बस अभी इसमें कुछ कसर लग रही है तो हम इसे दोबारा से ढककर रख देते हैं और फिर हम इसे दोबारा खोलकर चेक करेंगे। ये देखिए, हम इसे दोबारा से खोलकर चेक कर रहे हैं, आलू जो है वो गल चुके हैं या नहीं, तो नहीं गले हैं, इसलिए हमने इसे वापस से रख दिया है। और बस ये देखिए, अब हम इसे देख रहे हैं, जैसे जैसे ये बनती है वैसे वैसे इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाता है और ये और इसका सारा पानी भी ये सोख लेता है। इसी पानी में ये बनकर रेडी हो जाती है, तो एक्स्ट्रा पानी डालने की हमें ज़रूरत नहीं होती है। और इस तरीके से देखिए कितनी टेस्टी सब्जी बनकर रेडी है। आप इसे पूड़ी पराठे के साथ या दाल चावल के साथ एंजॉय कीजिए।